इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Consivas EZ 20 tablet high cholesterol के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। यह एक कॉम्बिनेशन दवा है जो खराब कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल और ट्राइग्लिसराइड्स यानी कि वसा के स्तरों को कम करती है। यह भविष्य में हार्ट अटैक और स्ट्रोक के जोखिम को कम करने में भी मदद करता है। Consivas EZ 20 tablet को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। Dose और इलाज का समय इस बात पर निर्भर करेंगे कि आपका इलाज किस लिए किया जा रहा है। जब तक आप पूरा कोर्स पूरा न कर लें तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बेहतर महसूस होने लगा हो। इस दवा को असरकारक बनाने में मदद करने के लिए आप अपनी लाइफस्टाइल में कुछ बदलाव कर सकते हैं, जैसे कि एक्टिव रहना, स्मोकिंग बंद करना, कम फैट वाली डाइट लेना और नियमित रूप से व्यायाम करना। Headache, weakness, muscle pain and back pain are some common side effects of this medicine. ये आमतौर पर हल्के हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप त्वचा या आंखों का पीलापन, असामान्य रूप से गहरा पेशाब या गहरा मल देखते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं, क्योंकि यह लिवर को नुकसान के लक्षण हो सकते हैं। यह दवा लेते समय आपको खून के शुगर लेवल और लिवर की कार्यक्षमता की नियमित निगरानी के लिए कहा जा सकता है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी या हाई ब्लड प्रेशर है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। आपको अपनी हेल्थ केयर टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि क्योंकि इस दवा से उनका असर प्रभावित हो सकता है या वे इसके असर को प्रभावित कर सकती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।